अमेरिका में डॉक्टरों ने बड़ा कारनामा कर दिखाया है। इस सप्ताह अट्ठावन वर्षीय एक व्यक्ति का सफल heart transplant किया गया। इस heart transplant में मरते हुए शख्स के शरीर में सूअर का दिल प्रत्यारोपित किया गया। वह दुनिया में अब तक का दूसरा मौका है जब किसी इंसान के शरीर में सूअर का अंग लगाया गया हो। डॉक्टरों का कहना है कि यह मेडिकल फील्ड में नया मील का पत्थर साबित हो सकता है। न्यूज एजेंसी के अनुसार जानवरों के अंगों को इंसान में ट्रांसप्लांट करना, जिसे जेनो ट्रांसप्लांट कहा जाता है, मानव अंग दान की पुरानी कमी का समाधान प्रदान कर सकता है। वर्तमान में एक लाख से भी अधिक अमेरिकी ऑर्गन ट्रांसप्लांट के लिए वेटिंग लिस्ट में हैं। ऑपरेशन से पहले यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड ने शुक्रवार को एक बयान में कहा था कि दोनों heart transplant University of Maryland School of Medicine के विशेषज्ञों द्वारा की गई है। यूनिवर्सिटी ने आगे कहा कि इसमें पहले मरीज की पिछले साल ट्रांसप्लांट के दो महीने बाद कई कारणों की वजह से मौत हो गई। अब नया ऑपरेशन बुधवार को हुआ है, जिसमें मरीज लॉरेंस फासेट पहले से मौजूद वैस्कुलर बीमारी और आंतरिक रक्तस्राव जैसी जटिलताओं के कारण दान किए गए इंसानी हार्ट के लिए अयोग्य थे। दो बच्चों के पिता फासेट हार्ट फेलियर का सामना कर रहे थे। विश्वविद्यालय ने कहा कि फासेट अपने दम पर सांस ले रहे हैं और नया हार्ट सहायक उपकरणों की सहायता के बिना अच्छी तरह से काम कर रहा है। वह अपने शरीर को नए अंग को नुकसान पहुंचाने या अस्वीकार करने से रोकने के लिए पारंपरिक एंटी रिजेक्शन दवाएं ले रहे हैं और साथ ही एक नई एंटीबॉडी थेरेपी भी ले रहे हैं। डॉक्टर के अनुसार वह ठीक हो रहे हैं और वह अपने परिवार के लोगों से बात भी कर रहे हैं। वहीं डॉक्टरों को उम्मीद है कि इस तकनीक में सफलता के बाद एक लाख से भी अधिक अमेरिकियों को जीने के लिए नई उम्मीद मिलेगी।
तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए Kinni Times के साथ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।